हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं कि फेसबुक एप्लीकेशन के ऊपर लॉक कैसे लगाया जाता है, फेसबुक ऐप के ऊपर लॉक कैसे डाला जाता है। अगर आप एक फेसबुक यूजर है तो आज की ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि इस वीडियो के अंदर आपको मैं बिना किसी ऐप को डाउनलोड किए प्ले स्टोर से फेसबुक एप्लीकेशन लॉक कैसे करते हैं बताने वाला हूँ। 99% लोगों को यही नहीं पता है यही नहीं पता है कि facebook par lock kaise lagaye जाता है। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हो तो चैनल को एक बार ज़रूर सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को प्रेस कर देना और वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर देना। अब दोस्तों फेसबुक ऐप के ऊपर लॉक लगाने के लिए सबसे पहले आपको अपने मोबाइल की जो सेटिंग है इसको यहाँ से आपको ओपन कर लेना है। अब जैसे आपके फ़ोन की सेटिंग ओपन हो जाएगी, स्क्रॉल करके नीचे आना है और यहाँ पे आपको प्राइवेसी वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो आपके सामने एक नया पेज ओपन होगा और दोबारा आपको स्क्रॉल करके नीचे आना है और यहाँ पे आपको ऐप इनक्रिप्शन पे क्लिक करना है। फिर यहाँ से आपको अपना प्राइवेसी पासवर्ड डाल देना है छः अंक का। अब जैसे आप पासवर्ड डालोगे आपके मोबाइल के अंदर जो जो ऐप्स डाउनलोड होगा वो यहाँ पे दिखाई देने लगेगा। अब यहीं पर आपको स्क्रॉल करके नीचे आना है और फेसबुक ऐप के सामने की एक सेटिंग है, इसको आपको इनेबल कर देना है। अब मान लीजिए जैसे आपने इसको इनेबल कर दिया तो आपका जो फेसबुक ऐप है वो मोबाइल की सेटिंग से लॉक हो चुका है और आपको बाहर से कोई ऐप डाउनलोड करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अब यहाँ से हम बैक आ जाते हैं। अब जैसे मैं अपने मोबाइल की स्क्रीन पर फेसबुक ऐप को ओपन करता हूँ, देख सकते हैं कि हमारा फेसबुक ऐप यहाँ पे लॉक हो चुका है और जब मैं पासवर्ड डालूंगा तभी हमारा फेसबुक ऐप ओपन होगा। जैसे मैं यहाँ पे पासवर्ड डालता हूँ हमारा फेसबुक ऐप हमारे मोबाइल की स्क्रीन पर तुरंत ओपन हो जाता है। तो आप कुछ इस प्रकार से अपने फेसबुक ऐप के ऊपर लॉक लगा सकते हैं बिना किसी ऐप को डाउनलोड किए प्ले स्टोर से, और ये एक सही तरीका है। तो वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर देना और चैनल पर नए हो तो चैनल को एक बार ज़रूर सब्सक्राइब कर देना। जब तक के लिए नई वीडियो में फिर से मिलते हैं।